तो दोस्तों आज हम एक ऐसी लड़की की जर्णी देखेंगे जो अपने प्रिंस को माउस से वापस इंसान बनाना चाहती है और इसमें उसकी मदद करती है एक नोसिख्या जादूगर तो चलिए शुरू करते हैं तो मूवी की शुरू में हमें एलेक्स नाम के एक प्रिंस के बारे में बताया जाता है जिसे एक विच्ट ने खांदानी दुश्मनी के कारण माउस में बदल दिया और उसकी जगह एक फेक प्रिंस ओलाफ को बिठा दिया फिर एक दिन उनके राजे में एक एला नाम के दुख होता है और वो अपनी लाइफ पावर उसे देकर वापस माउस बन जाता है तब से एला और उसके फ्रेंड्स कोई ऐसा तरीका ढून रहे हैं जिससे वो एलेक्स को फिर से इनसान बना सके ऐसे ये तिन क्रिस्टल भागती हुई एला के पास आती है और बताती है कि उसन उने कुछ चीजे लाने को बोलती है जैसे ब्लैक फैदर, रेंबो एग और ब्लू फ्लावर का स्टैमिन इन सब को मिला कर वो एक मैजिकल पोशन बनाती है लेकिन एलेक्स पर इसका कोई असर नहीं होता और उल्टा वो उसे घायल कर देती है क्रिस्टल समझ जाती है कि पैला एलेक्स से वहीं पैलेस में रुकने को कहती है और अपने दोस्तों के साथ उस ओथर के घर पहुच जाती है वो देखते हैं कि उसका घर मैजिक से भरा हुआ है लेकिन बहुत बुलाने पर भी वो उनके सामने आने से मना कर देता है तब एला उसे सारी बात बताती है और उसकी प्रॉब्लम सुनकर वो उनसे मिलने को तयार हो जाता है वो देखते हैं कि ये डोक्टर असल में एक टोटोईज है और उसे अपने नौलेज़ पर बहुत ही घमंड है थोड़ा भाव खाने के बाद वो फाइनले उन्हें एक लू देने को तयार हो जाता है और बत नहीं देगी क्रिस्टल को लगता है कि वो बस उन्हें बेफकूप बना रहा है लेकिन एला उसे वहां तक मोशने में अपनी मदद करने को कहती है तब डोक्टर उन्हें बताता है कि मेरे बैक्यार्ड में एक लाउड रहता है और अगर तुम उसे मना सको तो वो तुमें सम क्रिस्टल से मिलने जाते हैं लेकिन देखते हैं कि वो उनकी बात सुनने को बिल्कुल तयार नहीं है क्रिस्टल फ्रस्ट्रेट होकर उस पर अपना मैजिक यूस करती है और इससे क्लाउड को भी गुस्सा आ जाता है एला समझ जाती है कि वो तो बस उनके साथ खेलना चात है और जल्दी ही उसमें और क्लाउड में दोस्ती हो जाती है एला फाइनली उसे अपनी जर्नी के लिए तयार कर लेती है और ये देखकर क्रिस्टल उदास हो जाती है आगे हम उन सब को उस कैसल की और जाते वे देखते हैं और एला नोटिस करती है कि क्रिस्टल का मूड अ अचानक से खराब हो गया है एला उससे इसका कारण पूछती है जिस पर क्रिस्टल बताती है कि शायद वो अपने ग्रूप के लिए एकदम यूजलेस है और यहां तक कि अपना मैचिक भी ठीक से नहीं यूज कर पाती उसे लगता है कि वो कभी एक परफेक्ट जादूगर न पहुच जाते हैं और क्लाउड उने वहीं छोड़कर वापस चला जाता है यहां उनका सामना एक बोलने वाले पेड़ से होता है जो खुद को इस फोरेस्ट का गाइड बताता है और कहता है कि मैं तुम्हें उस कैसल तक तुरंद पहुचा दूँगा वो देखते हैं कि यह पेड़ चलने में बहुत स्लो है लेकिन कोई और चारा ना होने के कारण उन्हें उसे ही फोलो करना पड़ता है पेड़ की मदद से फाइनली वो उस कैसल तक पहुच जाते हैं और देखते हैं कि दो गार्स महां की पहरेदारी कर रहे हैं क्रिस्टल अपने माउस फ्रेंड क साथ उनका ध्यान बढ़काती है और पीचे से एला उस कैसल के अंदर चली जाती है वहां उसे फोरस्ट क्वेन का रूम दिखाई देता है जिसमें कुछ हजीब सी स्टैचूस रखे हुए हैं तब ही एक लैंप जिन्दा होकर उसके सामने आ जाता है और कहता है कि तुम शक और एक मैजिकल कार्पेट भी है फिर एला गलती से एक मैजिकल पेंटिंग में चली जाती है और एक के बाद एक उसे वहां कए खत्रों का सामना करना पडता है तब ही उन्हें फोरस्ट क्वीन की आने की अवाज सुनाई देती है और एक लेडी एला को पेंटिंग से बहार निकाल देती है लैम्प उसे जल्दी से एक अलमारी में छुपने को कहता है और तब ही क्वीन अपने रूम में आ जाती है वो समझ जाती है कि यहां जरूर कुछ गड़बड हुई है और अपने मैचिक से एला को अलमारी से बाहर निकाल देती है वो एला से इस तरह यहां आने का कारण पूछती है और तब ही उसे ढूंडते हुए क्रिस्टल और वो माउस वहां आ जाते हैं क्वीन को लगता है कि यह सब शायद यहां चोरी करने आए हैं और वो एक एक करके उन सब को कैद कर लेती है तब एला उसे बताती है कि हम तो यहां उस लाइफ स्टोन को लेने आए थे ताकि अपने फ्रेंड एलक्स की मदद कर सकें लेकिन फोरेस्ट क्वीन उन्हें बताती है कि तुम लोगों ने यहांने में देर कर दी क्योंकि लाइफ स्टोन को तो डेजर्ट क्वीन ने पहले ही चुरा लिया है तब एला उसे एक डील करती है कि अगर हम लाइफ स्टोन को वापस ले आए तो आप हमें उसे अपने फ्रेंड पर यूज करने दोगी फोरेस्ट क्वीन उने समझाती है कि डेजर्ट क्वीन बहुत ही खतरनाक है और तुम लोग उसका मुकाबला नहीं कर पाओगे लेकिन एला पीछे हटने को बिल्कुल तयार नहीं होती लेम्प और बागी स्टेचुज भी क्वीन को उनका ओफर एक्सेप्ट करने को कहते हैं और कुछ सोच कर वो उनकी बात मानने को तयार हो जाती है फिर वो उन्हें आगे जाने के लिए एक मैप देती है और लेम्प को एक कड़े में बदल कर एला के हाथ पर बान देती है ताकि वो उन सब पर नजर रख सके आगे का सीन डेजर्ट कैसल का है जहां ओलाफ इस सारे प्लैन की जानकारी डेजर्ट क्वीन को देता है लेकिन उसे लगता है कि वो बच्चे उसका कुछ नहीं बिगार पाएंगे ताब वो लाफ कहता है कि आपको अपनी आर्मी के लिए एक जादुगर की जरूरत थी और मैं क्रिस्टल को बहला कर आपके पास ला सकता हूँ बदले में आपको मेरा किंग्डम पाने में मेरी मदद करनी होगी और डेजर्ट क्वीन भी इसके लिए तयार हो जाती है इधर आगे बढ़ते हुए एला को एक शोटकट नजर आता है लेकिन क्रिस्टल को लगता है कि उन्हें इस रास्ते पर आगे नहीं जाना चाहिए वो अपने मैजिक से इधर उधर खत्रा ढूनने लगती है लेकिन एला उसे समझाती है कि तुम बेवजा ही ओवर्येक्ट कर रही हो और हर जगा मैजिक यूज़ करने के कोई जरूरत नहीं है इस बात को लेकर उन दोनों में बहस हो जाती है और क्रिस्टल गुस्से में उन्हें छोड़कर चली जाती है यही हम मुलाफ को देखते हैं जो छुपकर उन पर नजर रख रहा था और वो क्रिस्टल से मिलने उसके पीछे जाता है आगे एला और उसके सात्यों को एक हट दिखाई देती है जिसमें धेर सारा खाना रखा हुआ है तब ही एक पिंजरा एला को कैद कर लेता है और पता चलता है कि यह एक शेतान बिल्ली का घर है वो वोल्टर को पकड़ कर खाने की कोशिश करती है लेकिन देखती है कि वोल्टर को उसकी बनाई डिशिस बहुत पसंद आई है यह देखकर उसे बहुत खुशी होती है क्योंकि वो हमेशा से एक शेप बनना चाहती थी लेकिन कोई भी उसकी डिशिस को पसंद नहीं करता था एला को ये सुनकर क्रिस्टल का ध्यान आता है और वो सोचती है कि ना जाने वो किस हाल में होगी उधर उलाफ क्रिस्टल से मिलने आता है और उसे बताता है कि तुमारे दोस्तों को तुमारे स्किल्स की कोई कदर नहीं है और अकर तुम डेजर्ट कुईन के साथ मिल जाओ तो वो तुमें एक पावरफुल जादूगर बना देगी क्रिस्टल भी उसकी चलाकी को नहीं समझ पाती और डेजर्ट कुईन का साथ देने को तयार हो जाती है इधर एला और मौसिस का सामने एक बेर से होता है और इससे पहले कि वो उन्हें चोट पहुचा पाए एला उसे अपने यहां आने का कारण बताती है बेर उसका दोस्तों के लिए प्यार देखकर बहुत इंप्रेस होता है और कहता है कि मैं तुम्हें यहां से सही सलामत जाने दूँगा लेकिन पहले तुम्हें मेरे लिए एक लेटर पढ़ना होगा पता चलता है कि यह लेटर उसके भाई ने उसे लिखा था जिसके साथ काफे टाइम पहले उसकी लड़ाई हो गई थी और रव वो सब कुछ बुला कर उससे दुबारा मिलना चाता है एला समझ चाती है कि अपनों से अलग होना ही दुनिया का सबसे बड़ा दुख है और यह सोचकर उसे क्रिस्टल का ख्याल आता है और वो वोल्टर और मैनी के साथ उसे डूरने निकल जाती है और लाव भी डेजर्ट में उन्हें देख लेता है और क्रिस्टल की मदद से वो उन तीनों को एक स्पेल में कैथ कर लेते हैं एला भी क्रिस्टल को उसके साथ देख कर बहुत हैरान होती है और उसे समझाती है कि तुमें इस आदमे पर विश्वास नहीं करना चाहिए लेकिन क्रिस्टल पर इन बातों का कोई असर नहीं होता और वो उन्हें धोके बाज और सेलफिश बताती है और लाव भी आग में गी डालने का काम करता है और कहता है कि अब तुमारी बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और जल्दी ही क्रिस्टल एक पावरफुल जादूगर बन जाएगी एला एक बार फिर उससे माफी मांगती है और कहती है कि तुमारे भी ना हम यहां तक कभी नहीं पहुन सकते थे और तुम अभी भी हमारी टीम का एक एहम इस्सा हो यह सुनकर क्रिस्टल को अपनी गल्दी का एहसास हो जाता है और अपने दोस्तों को आजाद करके वो उलाफ को इस पैल में कैद कर लेती है आगे वो एक लंबा रस्ता तैकर के उस कैसल तक आते है जिस तक जाने के लिए उन्हें एक ब्रीज क्रोस करना होगा लेकिन जैसे ही वो उसकी सेंटर में आते हैं वो ब्रीज तूटने लगता है और ये लोग बड़ी मुश्किलों से बचते हुए दूसरी तरफ आते हैं फिर कुछ बबल्स उन्हें उठा कर उपर पैलेस में ले जाते हैं और यहां उनका सामना उस डैसर्ट क्वीन से होता है वो उन्हें बताती है कि लाइफ स्टोन से मैं अपने डैसर्ट को हरा भरा करना चाती हूँ और यही मेरी डैस्टिनी है एला उससे किसी और तरीके के बारे में पूछती है जिस पर क्वीन कहती है कि मुझे अपने काम के लिए एक जादूगर की जरूरत है और अगर क्रिस्टल यहां रहने को तयार हो जाए तो मैं तुम्हें वो लाइफ स्टोन यूज करने के लिए दे सकती हूँ क्रिस्टल उसकी बात मानने को तयार हो जाती है और एला को समझाती है कि इससे वो एलेक्स को फिर से इनसान बना सकती है और डेजर्ट क्वीन की मदद से उसका बड़ा जादूगर बनने का सपना भी पूरा हो जाएगा फिर देजर्ट क्विन उसके हाथ में वो लाइफ स्टों देती है, लेकिन पता चलता है कि ये सब उसका एक प्लान था और उसने क्रिस्टल को अपने स्पेल में बांग लिया है, उसे कंट्रोल करके वो ऐला को पहाड़ी से नीचे गिरा देती है और क्रिस्टल को अपने साथ कैसल में ले जाती है इधर एला किसी तरह बच जाती है और वोल्टर और मैनी के साथ उपर कैसल की ओर चड़ने लगती है उधर डेजर्ट क्रिस्टल से एक बार फिर सोचने को कहती है और बताती है कि मैं तुम्हारा परफेक्ट जादुगर बनने का सबना पूरा कर सकती हूँ लेकिन क्रिस्टल ऐसा करने से मना कर देती है तब ही एला और उसके माउस महा आते हैं और क्वीन को बातों में उलजा कर लाइफ स्टोन को चुरा लेते हैं क्रिस्टल भी स्पेल तूटने से आजाद हो जाती है और वो सब कैसल से बाहरा जाते है डेजर्ट क्वीन गुस्से में उन पर अटेक करती है जिसके लगते ही क्रिस्टल एक डॉल में बदल जाती है एला को ये देखकर बहुत दुख होता है और वो डेजर्ट क्वीन से इसक पाबलण नहीं कर पाएगी और ये सुनकर एला तुरंतु से डूरने निकल जाती है बता चलता है कि वो लाइफ स्टॉन मैनी के पास है लेकिन तब ही उनके सामने ओलाफ जोक्टर ने उसे उनकी मदद करने भेजा है। फिर वो उड़तेवे वापस कैसल की ओर आते हैं। और देखते हैं कि डेजर्ट कुइन ने फोरेस्ट कुइन को ट्रैप कर लिया है। एला किसी तरह बचतेवे उस टोन को फोरेस्ट कुइन की ओर उचालती है। लेकिन वो देखते हैं कि डेजर्ट क्वीन भी उसे पकड़ने आ रही है। तबी फोरेस्ट क्वीन एला के हाथ में बंदे उस लैंप को एक्टिवेट करती है और उसकी रोशनी डेजर्ट क्वीन को चकाचोंद कर देती है। लाइफ स्टोन भी फाइनली फोरेस्ट क्वीन की चड़ी तक पहुँच जाता है और वो डेजर्ट क्वीन को उड़ा कर दूर फैंक देती है। आगे हम उन सबी को फोरेस्ट कैसल में देखते हैं जहां क्वीन उने बताती है कि वो एलेक्स और क्रिस्टल में से किसी एक को ही ठीक कर सकते हैं। को बहुत दुख होता है। आगे क्वीन उसे बताती है कि लाइफ स्टोन ने तुमारी मैजिकल पावर को बढ़ा दिया है जिससे तुम भी एक परफेक्ट जादूगर बन चुकी हो और अब तुम फिर से अपना पहले वाला स्पेल ट्राए कर सकती हो। क्रिस्टल भी ये सुनकर खुश हो जाती है और अपने दोस्तों से स्पेल की चीजों को फिर से एकठा करने को बोलती है। फाइनली उसके स्पेल से एलेक्स फिर से इनसान बन जाता है और इसी के साथ हमारी ये मूवी भी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।